नमस्कार मैं हूँ दिव्य बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है आज है 29 अगस्त दिन गुरुवार खबर के उबने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिहार के सभी BCLR को राजस्व विभाग ने भेजा लेटर बिहार में सभी BCLR की ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर सक्षा मंतरी का बड़ा बयान महिलाओं उस रक्षा के लिए बिहार सरकार की बरी पहल बिहार के नखारण सहरों में खुलेंगे FM डेडियो सभी जिलों के स्कूलों का जिलाधिकारी करेंगे निरेक्षन सेक्षव भाग ने दिये निर्देश एलस जी के मेंटर बने पूर्व तेज गेंदबा आज जहीर खान चलिया भरते हैं आप तक के 25 परिक अब्लों के लिए निकली भरती जल्द करे आविदन पंजाब और हरियाना हाइकोट ने चंडिगर में चपरासी के पदों पर भरती निकाली है यह भरती कुल 300 पदों के लिए है आविदन प्रगडिया शुरू है और आविदन करने के इंतमति थी 20 सितंबर है इचो को मिदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट हाइकोट chd.gov.in पर जाकर आविदन कर सकते हैं इस भरती के लिए जरूरी है कि मिदवारों ने कम से कम आठवी और अधिक्तम बारवी पास की उमिदवारों की आयू सीमा 18 से 35 के बीच में होनी चाहिए भरती से संबंधित सटीक और अधिक जानकारी के लिए पिस के अधिकारिक वेबसाइट और अधिसूचना को देख सकते हैं। पर से राजे भर में शुरू की जाएगी महिलाओं के खिलाफ अपराद के हालात चिंता जनक है 2023 में राश्ट्रे महिला आयोग को बिहार में 312 सिकायते मिली थी और NCRB के 2022 के रिपोर्ट के अनुसार महिलाओं के खिलाफ 4.45 लाख अपराद दर्ज हुए महिलाएं मदद फोन है तो उसके लिए आप लगातार 5 या 9 नंबर बटन भी दबाए रख सकते हैं यदि आपने 112 इंडिया मोबाई लैब डाउनोट कर रखा है तो यहां SHOUT बटन दबाएं जिससे इसके आस पास के वॉलेंटियर भी अलर्ट हो जाएंगे और तुरंत आपकी मदद के इसा हुआ करता था इस दिले में डॉक्टर राजिंदर प्रसाद का जन्म हुआ था यहां अतिहासिक से लेकर धार्मिक और कई परिटन असल हैं जहां आप घूमने जा सकते हैं इसमें सबसे पहले जिरादेई जहां राजिंदर प्रसाद का आवास है यहां आप इनसे जू जाने के प्लानिंग बनाते हैं तो इना स्थानों पर घूमने के लिए जा सकते हैं विहार के सभी DCLR को राजस्व विभाग ने भेजा लेटर राजस्विवं भूमी सुधार विभाग राज्य के भूमी सुधार ओप समाहर्ताओं को एक सप्था का निवारी प्रसक्षन देन समाहर्ताओं को पत्र लेकर ये जान काड़ी दी है बता दे कि ये प्रसक्षन तीन चर्णों में 24 नवेंबर तक चलेगा प्रसक्षन के लिए पाठे क्रम एवं प्रसक्षक का निर्धारन क्या गया है आज सीम नितीष राश्ट्रिय खेल्दिवस के मौके पर बिहार खेल अकेडमी का करेंगे उदघाटन आज सीम निती इसकुमार राश्ट्य खेल दिवस के मौके पर बिहार खेल अकेडमी का उधगारटन करने वाले हैं राजगीर में नव निर्मित राजिक खेल अकेडमी में विस्विद्याले का संचालन किया जाएगा ये बिहार का पहला खेल विस्विद्याले है इस विस्विद्याले के कुलपती सार रजिस्टा और आईस रजनी कांथ नियुक्त के गए हैं इस संबंध में अधी सूचना भी जारी हो चुकी है इस संबंध में कुमार रवी और भी राजिंद्र ने जानकारी दिये कि राजगीर में खेल अकैडमी और क्रिकेट स्टेडियम के संचालन के लिए 81 अस्थाई और 33 से सम्वीदा पर कर्मचारी नियुक्त के जाएंगे जहां निदेशक, उप निदेशक, सहायक, निदेशक, कोच, मीडिया प्रभारी, डाइटीसियन, साइन्टिफिक ऑफिस, लाइब्रेरियन, मसाजर, योग गुरु और योग प्रोफेस्टिनल जैसे पद सामल है बिहार में सक्षकों की ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर सिक्षा मंतरी सुनील कुमार ने बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा है कि ये कार्ड अभी प्रक्रिया धीन है, जल्दी ये पूरा कर लिया जाएगा उन्होंने बताये कि सक्षा विभाग की जो पॉलिसी है, इस पर हम लोगों ने काफी उदारता से इस बात का फैसला लिया है कि जो महिला सक्षा गया जो पती, पतनी या फिर कुछ विसेश परिस्टिती है तो वो अपने पोर्टल पर पिटीसन अप्लोड कर सकते हैं यदि पिटीसन अप्लोड करने में परिशानी हो रही है तो विभाग को फिजिकल पिटीसन भी दी जा सकती है ताकि सिक्षकों की सुवधा के अनुरूप उन्हें पोस्टिंग मिल सके, सितंबर महीने से इस कारे की पूरा होने की उमीद है प्रदेश के सभी जिलादिकारी सरकार को सौपेंगे जांच लैब रिपोर्ट प्रदेश के सभी जिलादिकारी को निर्देश दिया गया है कि वे अपने जिलों से की जांच लैब रिपोर्ट प्रदेश सरकार को सौपे इस संबंध में सभी जिलादिकारियों को स्वास्त विभा के विसेश सचीव ससांक सिन्हा ने पत्र भेजा है इस रिपोर्ट में जिलादिकारी बताएंगे कि उनके जिले में पैथोलोजी लैब के साथ एक स्रे अल्टर साउंड सिटी स्कैन और एम आर आई के कितने लैब है सभी लैब मानकों का नुपालन कर रहे हैं या नहीं पत्र के जरिये विसेश सचीव ने कहा है कि सर्वोच नियाई आलस सजुरे एक मामले में कोट को ये जानकारी देनी है कि जिलों में कितने मानक स्वास जाँच घर है सभी जिलाधिकारी अपने जिलों के जिला एवं सत्र नयायधिस और सिविल सर्जन के साथ समन्वे करके आवसक सुविधाओं के साथ मानक जाच घरों को सूचिवध करते वे सरकार को जाच घरों की जानकारी भेजे ताकि कोर्ट को इस समबंध में जानकारी दी जा सके क्या होता है यह लाइन में लगने वाला क्यूट चार्ज जानेगे इस क्यूट चार्ज का पूरा नाम Common User Terminal Equipment होता है जब यातरी टिकट बुक करते हैं उसमें उससे यह क्यूट चार्ज उसके यह लाइन टिकट पर लिया जाता है इस चार्ज को इस लिए लगाए जाता है ताकि एरपोर्ट पर यात्रियों को मिलने वाली सुविधाओं के संचालन और मेंटेनिंस का खर्च बहन किया जा सके जब आप क्यूट चार्ज देते हैं तो ये कई चीजों के लिए लिया जाता है जैसे चेक इन, काउंटर, बैगेज, हैंडलिंग सिस्टम, बोर्टिंग गेट्स, टैक्सी वे, रनवे, एर ट्राफिक कंट्रोल, मेटल डिटेक्टिंग, मसीनों, एसकलेटर और अन्य चीजों की प्रोविजनर आंसर की को जारी कर दिया है, जो भी उमिद्वार इस परिक्षा के लिए उपस्ते थे, वे बीपीएसी की आधिकारिक वेबसेट, बीपीएसी.bih.nic.in पर जाकर आंसर की डाउनलोड कर सकते हैं, ये आंसर की 1 to 5 के लिए वेबसेट पर अपलोड की गई है इसके लावे उमिद्वार हमारे स्क्रिन पर दिखाएगा लिंक www.bpsc.bih.nic.in.notices पर जाकर BPSC TRE 3.0 की आंसर की को चेक कर सकते हैं, बिहार के प्रसासनिक सेवा में हुआ बड़ा फेर बदल, बिहार के प्रसासनिक सेवा में हुआ बड़ा फेर बदल, बिहार में एक बार फिर से प्रसासनिक सेवा में राजसरकार द्वारा फेर बदल किया गया है, इसके तहट सामाने प्रसासन विभाग ने 25 आधिकारियों के तबादली के अधिसूचना जारी की है, जिसमें पता चला है कि 14 IAS अपसरों को नई जिम्मेदारी दी गई है, वही 11 आधिकारियों क बिहार के 18 सेहरों में खुलेंगे FM रेडियो, बिहार के 18 सेहरों में नए FM खुलने वाले हैं, वहीं पूरे देश में 234 सेहरों में नए नीजी FM रेडियों खुलेंगे, इसके लिए किंदर सरकार की तरब से मंजूरी दे दी गई है, इन रेडियो चैनलों से अस्थानी भा प्रदेस में बिजली आप पूर्ती के गुनवत्ता में होगा सुधार होने जा रहा ये बड़ा काम बिजली आप पूर्ती के गुनवत्ता में प्रदेस के डेर दर्जन जिलों में सुधार किया रहा है बिजली आप पूर्ती के गुनवत्ता में सुधार हो सके इसके लिए 132 केवी में ने ट्रांसमिसन तार बिछाए जाएंगी और पुराने तारों को बदला जाएगा इस कारे में होने वाले संभावित हाथसों पर भी रोक लगेगी इस कारे के लिए बिजली कंपनी द्वारा 402 करोर रुपे खर्च की जाएंगे ये सभी काम एक साल के अंदर करने का लक्ष्य रखा गया है 132 के भी डबल सरकिट टावर पर तार कंपनी द्वारा भववा मोहनिया, पीरो विक्रम गंज, महराज गंज, मसरक, महनार जंदाह, पोपरी बेनीपटी, बेनीपुर, कुसेस्वर अस्थान, चकिया मोतिपुर, साह पटोरी समस्तिपुर, पकरी दयाल डांका, तेघरा बेग सराय, सुन, वर्सा, सिम्री, बक्तियारपुर और किसंगंज, बार्सोई के बीच बिचाया जाएगा, बिहार के पारस मनी ने अमिताब बच्चन के प्रसद सो के बीसी में मनवाया अपना लोहा, टीवी के लोगप्रिये गेम सो कौन बनेगा करोड़ पती में, बिहार के सीट पर बैठने का मौका पाया, 20 सालों से के बीसी में भाग लेने का सपना देखने वाले पारस मनी ने 12,50,000 रुपे की रासी जी थी, लेकिन महात्मा गांधी से जोरे सवाल में फस कर खेल से बाहर हो गया, पहले मोबाइल रिचार्ज की दुकान चलाने वाले पारस मनी कोरोना काल में इरिक्सा लिया था, ये ब्रेन ट्यूमर जैसे गंभीर विमारी से भी जूच रही है, जिसे देखते विया मिताब बच्चन इलाज का बचन दिया है, घर बैठे जमा कर सकते हैं, टोल प्लाजा पर आटोमेटेड कर्टे इचालान की रासी, अब घर बैठे उनलाइन जमा की जा सकती है, परिवहन विभाग ने NIC के सहयोग से एक नई उनलाइन पेमिंट सुविधा शुरू की है, परिवहन सचीव संजर कुमार अगरवाल ने बताया है कि पहले तक निके समस्याओं के कारण ये सुविधा उपलब्ध नहीं थी, लेकिन अब ये चालान की रासी जमा करने के लिए नया हेड क्रियेट किया गया है, इडिटेक्शन प्रनाली के तहित फिर्टनस ब्रीमा और प्रदूसन समंद्य लंगनों पर चालान काटे जा रहे हैं, साथ से 22 ऑगस्त के बीच में 17349 बहानों का चालान हुआ है, चालान की रासी जमा कर में बिहार आते हैं, लोगों के आवगमन का सबसे बरिया माध्यम ट्रेन ही होता है, लेकिन ऐसे समय में कई बार कनफर्म टिकेट मिलना तक मुश्किल हो जाता है, इसी को देखते वे हर साल स्पेसल ट्रेन ने चलाई जाती है, एक बार फिर से रेल मंत्राले की तरब से या प्रतिक सरीवार को पतना से और सुन्य दो तीन नौदो आनंद विहार पतना स्पेसल छे ऐकंटूबर से 10 नवेंबर तक प्रतिक रविवार को आनंद विहार से चलेंगी। स्पेशल 6 अक्टूबर से 10 नवेंबर तक प्रतेक रवीवार को दानापुर से तथा गारी संख्या, सुन्य 3, 2, 5, 8 आनंद विहार पर्टन स्पेशल 7 अक्टूबर से 11 नवेंबर तक प्रतेक सोमवार को आनंद विहार से चलेंगे. सभी जिलों के स्कूलों का जिलाधिकारी करेंगे निरेक्शन. सक्षव विभाग ने दिये नर्देश, बिहार के सरकारे स्कूलों में परहाई लिखाई से लेकर सक्षगों के अटेंडेंस आधी की मोनेटरिंग के लिए नई ववस्था बुनाई जा रही है. नई विवस्था के तहत स्कूल के मॉनेटरिंग जिला और राज दोनों ही अस्तरों से किये जाएंगे दोनों की जांच रिपोर्ट का मिलान सक्षा विभाग मुख्याले अस्तर से किया जाएगा यदि इस तोरान किसी अधिकारी के लापर वाही पाई जाती है तो उनके खिलाफ सक्थ कारवाई की जाएगी इस संबंध में सभी जिला अधिकारीों को सक्षा विभाग के अपरमुख्य सचीव डॉक्टर एस सिधार्थ ने दिसा निर्देश भी भेजे हैं जाने प्रदेश में आज मौसम का मिजाल बिहार के कई जिलों में बारिस की स्थिति देखने को मिल रही है आज मी प्रदेश में कुछ जगों पर बारिस की संभावना जताई गई है हालांकि आज मौसम विभा की तरब से किसी तरह की चेताव नहीं दिगई है आज प्रदेश में कुछ जगों पर अधिक्तम तापमान 34 से 36 डिगरी और कुछ जगों पर 32 से 34 डिगरी रहने की बात कही गई है वही नियुनतम तापमान 24 से 26 डिगरी तो कुछ जगों पर 28 से 30 डिगरी रहने की बात कही गई है पुराass की गारी को स्क्रैप करने पर नए वहिकर में मिलेगी चूट किंद्रिय मंतरी नितिन गटकरी ने पुराने वानों को वानों की खरीद पर शूट की घोस्ना की है इस पहल के तहित वाहन नर्माता कंपनियां वैलेट टिपॉजिट सर्टिफिकेट के आधार पर नए बाहन खरीदने पर डेर से धाई तीन प्रतीसत तक छूर देने की योजना बना रही है ये कदम प्रदूसन को कम करने सरकों को साफ और सुरक्षित मनाने की दिसा में एक परियास है हालां कि SIAM के अध्यक्ष विनोध अगरवाल ने कहाए कि स्क्रैपेज पॉलिस्टी का ज़्यादा असर नहीं देखा गया है और सरकार को इस दिसा में और प्रोचान दने के जरूरत है उन्होंने सुझाब दिया कि सरकार को इस बार और अधिक ठोस कदम उठाने चाहिए पटना में आयुजित होगी पंचायती विभाग की कारिस साला 27 राज्य और केंदर सासित प्रदेस होंगे सामल पटना में 10 से 12 सितंबर तक पहली बार सभी राज्यों के पंचायती राज्य विभाग की तीन दिवसीय राष्ट्य कारिस साला आयुजित की जाएगी इसमें बिहार सहीत 27 राज्य और 5 केंदर सासित प्रदेसों के लगबग 800 प्रतिनिधी सामल होंगे केंदरी पंचायती राजमंत्री राजीव रंजन सिंग उर्फ ललन सिंग उधगाटन करेंगे अब तक 6 राज्यों में राष्ट्य कारिसाला हो चुकी है और इस बार का थीम सामाजिक रूप से नयाएपूर्ण और सामाजिक रूप से सुरक्षित पंचायत रखा गया है कारिसाला में विभिन राज्यों के नवाचारी परियोगों पर चर्चा होगी निसमे गरीबी, मुक्त पंचायत, स्वस्त पंचायत, जल्परियाप्त पंचायत और महिला हितेसी पंचायत जैसे मुद्दे सामल होगी इसके अलावे पंचायतों के विकास चुनादियों पर भी विचार किया जाएगा अब सहर में घर बनाना परेगा महंगा स्रम संसाधन विभाग लेगा टैक्स अब सहर में घर बनाने वालों को महंगा पढ़ने वाला है नरसल सहर में घर बनाने वालों को स्रम संसाधन विभाग को स्रम से सियानी टैक्स देने होंगे टैक्स देने का प्रावधान सरकार करे र आपको ताज महल जैसा घर बना कर देते हैं तो उनकी भलाई के लिए कुछ पैसा दीडिये इस सेसे बिहार सरकार मजदूरों के हित्मे योजना लाती है राज़ेपाल ने विदेश के विश्व विद्यालों का राज़े के विश्व विद्यालों से MOU करने की कही बात भारती विदेश सेवा के अधिकारियों ने मंगलवार को राज़ेपाल राज़ेंदर विश्व नात आर लेकर से राजभवन में मुलाकात की थी ये मुलाकात सिष्टा चार मुलाकात रही इस दौरान राजिपाल ने अधिकारियों से कहा के बिहार में क्रिसी उद्योग परिटन और आधी प्रषेतरों के विकास की अस्रीम संभावनाई है राजी के विश्विद्यालेओं का विदेश के विश्विद्यालेओं के साथ उच्छ सक्षा के विकास और गुनवत्ता सुधार के लिए MOU होना चाहिए प्रदेश में भरते आप राधिक घटनाओ पर तिजस्वी यादब ने खरे किये सवाल प्रदेश में होने वाली आप राधिक घटनाओ पर तिजस्वी यादब ने सवाल खरे किये है नेदा प्रदिपक्ष ने कहा है कि सभी को पता है कि कैसे होता है क्या होता है ये किसी से छिपा नहीं है बिहार में अप्राध तेजी से बर रहा है आगे उन्होंने सवाल खरे करते वे कहा कि DGP को क्या पावर्ड है लो एंड ओर्डर बिगरता जा रहा है मुख्य मंत्री के आजपास जो चमचे हैं वें सभी सिफारस करते हैं परफॉर्मेंस बेस्ट काम होनी चाहिए लेकिन अच्छा काम करने वाले अपसरों को बिहार में सजा मिल जाती है LSD के मेंटोर बने पूर्व तेज गेंदबाज जहीर खान लखनाव सूपर जाइंस ने IPL 2025 मेगा उक्षन से पहले भारत के पूर्व तेज गेंदबाज जहीर खान को अपनी टीम का मेंटोर बनाया है जहीर खान IPL 2025 में पूरी दो साल बाद वापसी कर रहे है 2018 से 2022 तक जहीर मुंबई इंडियन से जुरे हुए थे आपको बता दे किससे पहले गौदम गंबीर इस पद पर थे कई कारणों से दर्जय भारत के तहास में आज की तारीख आज के दिन वर्स 1612 में सूरत की लराई में अंग्रेजों ने पुर्त गारियों को हराया था आज के दिन वर्स 1957 में कॉंग्रेस ने नागरिक आधिकार अधिनियम 1957 पारिद किया था आज के दिन वर्ष 1974 में चौधरी चरन सिंग की अध्यक्षता में लोकदल पार्टी की अस्थापना की गई थी आज के दिन वर्ष 1998 में पूर्व भारते क्रिकेटर सचिन दिंदुलकर को राजीब गांदी खेल रतन पुरसकार से सम्मानित के अगया था इंटरनेट आई पी ट्राफिक को लेकर कुछ लोगों को इमेल भेजा जा रहा है ये इमेल अदालत की तरफ से भेजने का दावा किया जा रहा है लेकिन आपको बता दी कि ये मैसेज पूरी तरह से फरजी है अदालत की तरब से सक कोई इमेल किसी को भी नहीं बेजा गया है P.I.P. Fact Check ने भी इस खबर की पुष्टी करते वे से फरजी बताया है इसलिए इस तरह की खबरों पर विश्वास करने से बचे यदि इस तरह का आपको मैसेज प्राप्त हो रहा है तो तुरंत इसके खिलाब सिकायत दर्ज करवाएं हम प्रजिदन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगा उससे जवाब बताएंगे जो कि B.P.S.C. बिहार पुलिस दरोगा समेत ऐसे सी जैसे अन्दे प्रदोगी परेक्षियों में काम आएंगे सवाले दिहास प्यार स्पेसल विज्ञान करेंट अफेर्स और वो गोल से रहेंगे पूछे गया पांच सवालों में आपने कितना सहीं उतर दिया है यह हमें कॉमेंट में लेका जरूर बताएं तो हमारा पहला सवाल है हाली में सत्भावना दिवस कब बनाये गया है ऑप्शन A है 20 अगस्त ऑप्शन B है 21 अगस्त ऑप्शन C है 18 अगस्त ऑप्शन D है 16 अगस्त इसका सहीं तर है 20 अगस्त हाली में 19वा CII भारत अफ्रीका वैपार कौन क्लिव कहां शुरू हुआ है आप्सन ए भोपाल, आप्सन बी न्यू दिल्ली, आप्सन सी है जैपुर, आप्सन डी है जवलपुर, इसका सहीं तरह नई दिल्ली हाली में कौन सा देश भारत को 1000 मेगावार्ट पिजली का नर्यात करेगा आप्सन है स्रीलंका, आप्सन बी बांगला देश, आप्सन सी है भुटान, आप्सन डी है नेपाल, इसका सहीं तरह नेपाल बिहार केसरी किसे कहा जाता है, आप्सन डॉक्टर राजिंद्र प्रिसाद को, आप्सन बी है स्रिया राम सिंख को, आप्सन बी है नित्यानंद सिन्हा को, आप्सन डी है स्रीक्रिस्न सिंख को, इसका सहीं तरह स्रीक्रिस्न सिंख को कौन से पुराने बंस बिहार से नहीं थे ओप्शन ए मौर्या, ओप्शन बी ए गुप्ट, ओप्शन सी ए कलिंग, ओप्शन दी ए नंद, इसका सहीं तरे कलिंग बीते दिन हमारे दोरा पूछे के सवाल का आप लोगों में से बहुत चारे लोगों अपना जवाब अब हमें हमारे कॉमेंट सेक्षन बॉक्स में लेकर दिया थे, दिनों में दोरा पूछे के सवाल का जवाब जन के नाम है इसके साथ ही बरते आज के सवाल क्यों राज का सवाल है क्या आपको रेडियो एफम सुनना पसंद है आप अपना जवाब हमें कॉमेंट में लिकर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहा है बिहारी न्यूज़ और साथ हिकर आप YouTube से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब अगर आप Facebook से देख रहे हैं तो पेच को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद